Hello friends, if you are a CA student and worried about your upcoming exams, then this video is just for you. Now what is in this video? हम लेके आए हैं आपके सामने एक case program. Case program का क्या मतलब है? Case program का मतलब है consistent studies in every Saturday exam. इसमें आपको क्या किया जाएगा? एक target दिया जाएगा और उस target के हिसाब से आपको prepare करना है. तो इसके क्या क्या benefits होंगे? तो जैसा कि आप जानते हैं कि corona के चलते, lockdown के चलते और even postponement and cancellation of exam के चलते बहुत सारे students को दिक्कट जा रही है confidence में. Even उनको दिक्कट जा रही है जो पढ़ाई जो थी वो उनकी track से हट चुकी है. तो उसको वापस track में लाने को help करेगा यह आपका program. इस program के benefits अगर आप देखें तो आपको यह confidence बढ़ा के देगा. अगर आपका confidence low हो चुका है तो this program will help you in increasing your confidence. और वहीं अगर आपका confidence जादा है, over confident हो चुके हैं, आपके बहुत time मिल चुका है, अब तो हम आराम से कर लेंगे. तो उसको भी बरॉबर level पे लाने में help करेगा यह case program. दूसरी चीज़ है consistency. Consistency is the key. सोच के देखो आपको अगर 300 runs बनाना है, सिरफ 50 hours में, तो क्या यह बहुत मुश्किल जाएगा? आंसर is no. अगर आप consistently prepare करते हैं, तो जादा दिकत नहीं जाएगी. लेकिन अगर आपने शुरू में बहुत धील दे दी, और आखरी के 20 hours में सोचते हैं, कि अब हम बहुत मार के, बहुत six मारेंगे, बहुत four मारेंगे, boundaries मारेंगे, और हम 300 runs बना लेंगे आखरी के 20 hours में, then it is not possible. बोलने का मतलब यह है कि consistency is the key. तो आपको consistent रहने में मदद करेगा यह case program. कैसे? यह हम आगे देखेंगे. फिर learn from your mistakes. आपको जो भी गलतियां हैं, उससे सीखना है. जो गलतियां आपकी होती है main exam में. अगर आप main exam में एक गलती करते हैं, तो उससे आपके marks पे बहुत फरक पड़ता है. समझो एक गलती किया आपने एक particular paper में और उससे 5 mark का फरक पड़ गया. अब ऐसी अगर आप ह इस program में करेंगे, गलती करेंगे, तो इससे आपको सीखने मिलेगा. और main exam में फिर ये गलती नहीं होगी. ये मैंने minimum amount बताया आपको कि minimum आप एक गलती करोगे और 5 mark वगरे, ये minimum हो गया. हो सकता है आप जादा गलती करें और उससे जादा सीखने को मिले. लेकिन सीखना है तो हमको यहां सीखना है. main exam में हम गलती करना अफोर्ट नहीं कर सकते हैं. अगला जो benefit मिलेगा, ये रहेगा, challenging your limits. आपकी जो limit है, आपका जो पढ़ने की limit लग चुकी है, क्योंकि आप घर पे बैठे रहते हैं, आपकी libraries बंद है, आपकी classes बंद है, friends से थोड़ी मिलना लेते थे, वो कम हो चुकी है. आपको फिर से वो बढ़ाने में help करेगा, ये case program. इसमें आपके लिए क्या क्या लाया गया है, कैसे ये काम करता है, इसमें आपको एक target दिया जाएगा, weekly target. आपको हर हफते एक target दिया जाएगा, और हर हफता जैसी खतम होता है, तो weekend पे Saturday को आपको एक paper दिया जाएगा, वो paper आपको solve करना है, solve करके आपको हमको वापस भेजना है, इसमें आपको check करके पूरा मिलेगा, और even आपको expert guidance मिलेगा, by the expert faculties, तो faculties आपको every Sunday guidance देगी, तो आपको जो भी doubts से आप उनको solve करवा सकते हैं, इसके अलावा हम इस program में क्या क्या लेके आए हैं, हर subject को हम 4 part में divide कर देंगे, for example accounts का अगर subject है, तो हम उसको 25-25% में divide कर देंगे, means आपके एक paper की 4 test होने वाली है, ऐसा करके आपके 4 paper, means आपकी total 16 tests होगी, ठीक है, तो 4 paper और 4 test, तो 16 test आपकी total होगी, यह जो test होगी, यह आपकी 40 marks each रहेगी, इसमें आपको test म papers solve करके भेजना है, इसमें आपको हर हफते 2 papers रहेंगे, याने आपको 2 subject एक साथ prepare कराये जाएंगे, 2 subject का target दिया जाएगा, और आपको prepare करके हमको paper solve करके भेजना है, इसके बाद intermediate वाले बच्चों के लिए क्या है, तो intermediate वाले students के लिए paper जो है इसको 2 parts में divide किया है, 50% and 50%, ह हर paper जो रहेगा, that will be of 60 marks, यहाँ पे भी आपके 2 paper होंगे, हर subject में, यहाँ पे जो papers होंगे, total 16 papers आपके लिए जाएंगे, of 60 marks each, यह जो papers है, इसमें भी आप जैसे solve करके भेज देंगे, तो इसके बाद आपको guidance मिलेगा from the expert faculties on Sunday, फिर इसके बाद CA final वाले बच्चों के intensively, total एक subject एक हकते में, one week में cover कर सकते हैं, और total आपके 8 papers होंगे, इसमें भी आपका जैसे ही paper हो जाता है, उसके बाद आप expert guidance मांग सकते हैं from the faculties, फिर इसमें आपकी जो fees है, वो क्या रखी गई है, जैसा कि CA foundation exam है, इसमें मैंने आपको बताया है कि 16 papers होंगे involved, जिसकी fees हम आपको 1600 लगेगा, means सिर्फ 100 रुपेज पर paper में आपका यहां पर काम हो रहा है, और इसके अलावा जो CA final है, उसमें 1200 for 8 papers, तो यह जो आपके rates है, यह जो बहुत एकदम reasonable इसमें बनाया गया है, इसमें हम लोग का कोई profit motive नहीं है, यह हम लोग का सिर्फ बच्चों को help करने क लिए, and आपके ध्यान में लाने के लिए यह चीज और बता दू, कि यह जो है, यह chartered accountants बना रहे हैं, तो यह ऐसा नहीं है कि हमने कोई अपने student को बोल दिया कि papers बनाओ, it is prepared by the chartered accountants, और उन लोग ही बनाएंगे, उन लोग ही prepare करेंगे, पुरा test का pattern, उन लोग ही checking करेंगे और expert guidance भी उनके द्वारा और even हमारे द्वारा आपको मिलेगा, तो आप enroll करने के लिए हमारी website पे जा सकते हैं, capslearning.org या फिर हमारे phone number पे contact कर सकते हैं, phone number has been provided in the link, चलिए, thank you.